हमारी YouTube फैमिली का वेलकम करते हैं एक नई वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज का थंबनेल और टाइटल देख के आप पहचान गए होंगे आज की वीडियो हमारी किस टॉपिक पे होने वाली है। तो आज आपको लेके चलते हैं नर्सरी पे और दिखाएँगे आपको कि यहाँ पे खाद कैसे बनाई जाती है और हम तक खादें आती हैं, जो कि हम अपने अगर टेरेस गार्डन पे या बालकनी में हमने जो पौधे लगाए होते हैं उन्हें हमें हर सीजन में फर्टिलाइज करना पड़ता है, उन्हें फीडिंग देनी पड़ती है ताकि वो अच्छे से फल फ्रूट दे सकें। तो फ्रेंड्स, जो खाद हमारे गलियों में आती है, हम किसी नर्सरी पे लेते हैं तो काफ़ी महँगा रेट होता है, ढाई तीन सौ रुपये हमें पैकेट पड़ता है जाके। इस नर्सरी पे आपको बहुत सस्ता पड़ने वाला आठ रुपये पैकेट पड़ेगा, जो कि एक kg का रहेगा। और अगर आप उससे बड़ा पैकेट लेते हैं पाँच किलो का, तो वो आपको बीस रुपये पड़ेगा। उस पर के जो kg होती है वो उसमें चार रहती है, पर पाँच के हिसाब से बेचा जाता है मार्केट में, तो वो आपको बीस रुपये पर। ये आपको और कहीं नहीं मिलेगा, आपको हर जगह इसका रेट हाई मिलने वाला है। तो खाद आप दो तरह की यूज अपने कभी भी अगर आपने टेरेस गार्डन या बालकनी में प्लांट लगाते हैं तो दो तरह की आप खादें यूज कर सकते हैं। पहली खाद जो होती है वो होती है केचुआ खाद। केचुआ खाद आपको बहुत अच्छे से नर्सरी पे किसी भी मिल जाएगी बहुत आसानी से, और ये डेढ़ सौ के सौ रुपये के आसपास आती है, जो पाँच के जी का जो बैग होता है। और गोबर जो खाद होती है, जो Cow dung होता है, ये आपको किसी भी नर्सरी पे मिल जाएगा, जिसका रेट सौ रुपये पचास रुपये मिल जाता है। तो आज की हम वीडियो में आपको ये बहुत ही सस्ते रेट पे दिलवाएंगे, तो आप वीडियो लास्ट तक देखिए। वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सपोर्ट करें, इसको शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन ऑल पे सिलेक्ट रखें, ताकि हर रविवार को जब हम नई वीडियो अपलोड करें तो आप तक पहुंच जाए वीडियो। आप ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ।
तो हम आ चुके हैं नर्सरी पे फ्रेंड्स। तो अब आपको दिखाते हैं और यहाँ की सारी डिटेल आपको बताते हैं, सारी जानकारी देते हैं। और यहाँ का एड्रेस के लिए आप वीडियो लास्ट तक देखिए, तभी आपको पता लगेगा कि आप यहाँ पे इतने सस्ते रेट पे कैसे आप ये खाद ले सकते हैं। तो पहले आपको बता दें, इसको देख सकते हैं एयर टाइट किया जा रहा है। तो हम बहुत सही समय पे आए हैं, यहाँ हमें पैकिंग देखने को मिल गई है। तो यहाँ पे इसको पैक किया जा रहा है और जो इसमें नमी होती, जो माइक्रोब होते हैं, वो हमारे प्लांट के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। तो इसकी नमी को जो लॉक किया जा रहा है ताकि इसमें एयर टाइट रहे और इसकी जो नमी है वो ख़त्म ना हो। नमी ख़त्म होने के कारण माइक्रोब ख़त्म हो जाते हैं और हमारे प्लांट में फिर ये उतना अच्छा काम नहीं कर पाएगा। और आप ये किस किस प्लांट में डाल सकते हैं, अगर आपने टेरेस गार्डन या बालकनी पे अगर आपने कोई फ्रूटिंग प्लांट लगा रखे हैं या फिर वेजिटेबल्स, तो उनमें आप ये दे सकते हैं। हर हफ्ते ये खाद दे तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। अगर आपने इंडोर प्लांट लगा रखे हैं, अरिका पाम या और भी कई वैरायटी के जो इंडोर प्लांट होते हैं, उनमें आप ये हर महीने दे सकते हैं, तो बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलने वाला है। अब आपके मन में इसकी प्राइस आ रही होगी कि इसकी प्राइस क्या है। तो फ्रेंड्स, जब ये नर्सरी से निकल के ये और जगह पहुंचती है या फिर हमारे जो गलियों में आते हैं तो वो ये हमें डेढ़ सौ से दो सौ रुपये प्राइस में देते हैं। और इसकी जो एक के जी की पैकिंग है, इसका जो रेट इस पे है वो हम आपको अभी दिखा देते हैं कि इसकी जो जो हमें दिखा के रेट दिया जाता है वो असली रेट इसका क्या है वो हम आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो दो सौ पिचहत्तर रुपये दे रखा है, तो यहाँ पे जितने पैकेट उन पे अलग-अलग रेट है, जैसे दो सौ पिचहत्तर है, एक के जी है, पर आप इस रेट पे ना जाएं। आप अगर यहाँ पे आके लेते हैं तो आपको आठ रुपये पैकेट मिलने वाला है एक के जी का। इससे बड़ा भी पैकेट आता है, ये देखिए इस पे, इस पे दो सौ साठ रुपये है। अभी मैं फोकस कैमरा करके आपको दिखा देता हूँ। और एक के जी की पैकिंग है, तो आप देख सकते हैं दो सौ साठ रुपये, तो आठ रुपये है। और इसकी कोई एक्सपायरी डेट नहीं होती है। गोबर खाद जितनी पुरानी होती है उतनी अच्छी होती है। किसी एक गोबर खाद को अगर बढ़िया से Compost करना है तो एक साल का टाइम लगता है। उससे पहले आप अपने प्लांट में ना यूज करें इस तरह की खादें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको क्वालिटी में कोई कमी नहीं होने वाली है। अभी मैं दिखाता हूँ, ये देखिए बड़े पैकेट भी यहाँ पे मिल जाएंगे। ये जो बड़े पैकेट है ये पाँच के जी के हैं। इस पर वेट देख वेट देख सकते हैं, इस पर चार के जी का है, पर ये जो पैकेट है वो पैकेट पाँच किलो का है। इसका वेट भी आप तोल सकते हैं, पाँच के जी का चार सौ पंद्रह रुपये इस पर देख सकते हैं, प्राइस आपको दिख रही है, पर ये आपको मात्र बीस रुपये में मिलने वाला है। तो जो लोग दुकान रख रखे हैं, जो बागवानी से रिलेटेड जो सामान सेल करते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छे ये हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पैकिंग की जा रही है वो इस तरह की एक खाद है। तो इसको बिल्कुल भी गोबर की इसमें स्मेल नहीं आ रही है, एकदम मिट्टी की आ रही है। वही खाद बढ़िया मानी जाती है। एकदम आपको जब भी पहचानना है तो आप जब भी नर्सरी पे जाएं तो एक बार देख लें उसमें गोबर की स्मेल ना आए, मिट्टी की स्मेल आनी चाहिए, तो वो खाद एकदम बढ़िया होती है। एक साल लग जाता है इसको पूरी तरह से डिकम्पोज होने में गोबर को। और यहाँ पे देखिए पैकिंग का कार्यक्रम शुरू हो जाता है और पैकिंग होने के बाद फिर इसको मार्केट में भेज दिया जाता है, जो कि आपको फिर नर्सरियों पे या फार्म हाउस पे या फिर आपको कहीं जो Gardening शॉप होती हैं वहाँ पे आपको ये देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आपको आना है यहाँ पे तो आप एक पैकेट ना लें, आपको यहाँ पे कम से कम दस पैकेट लेने होंगे। अब आपके मन में यहाँ का एड्रेस आ रहा होगा कि यहाँ का एड्रेस क्या है। तो फ्रेंड्स यहाँ का एड्रेस आप लास्ट तक वीडियो बने रहिए। तो फ्रेंड्स आप इसको ले जा सकते हैं आठ रुपये बीस रुपये पैकेट। और इन्होंने हमें बताया है कि यहाँ पे डेली यहाँ से जाता है, दिल्ली में इनका सेल है ज़्यादा, दिल्ली के बाहर भी इनका जाता है पर दिल्ली में ज़्यादा सेल है। तो आप देख सकते हैं तो आपको अगर यहाँ पे आना है तो यहाँ के एड्रेस मैं दे दूँगा आपको, और आप अपने मनपसंद यहाँ से ले जा सकते हैं। बेसिक इनके नाम अलग-अलग हैं पर चीज़ एक ही इसमें मिलेगी आपको। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पूरा ढेर लगा हुआ है। तो यहाँ पे ये जो है पैकिंग तैयार है। अब ये ट्रकों में भर भर के माल जाने के लिए तैयार है और आपको देखने को मिल जाएगा। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि हमें यहाँ का एड्रेस दीजिए। तो फ्रेंड्स आपको हमारे वीडियो पे एक हज़ार लाइक का टारगेट पूरा करवाना है। नेक्स्ट वीडियो में हम आपके लिए लेकर आएंगे यहाँ की, यहाँ के ओनर से आपको बात करवा देंगे कि आप जो आठ रुपये और हम बीस रुपये पैकेट बता रहे हैं उसी रेट पे आपको मिले, और यहाँ का कॉन्टैक्ट नंबर भी दे देंगे ताकि आप कॉल करके भी पता कर सकें। यहाँ पे ऑनलाइन जो है ये नहीं आपको दिलवा सकते हैं तो आपको यहाँ पे आना पड़ेगा। ऑनलाइन इन पे सेवा उपलब्ध नहीं है, तो आपको यहाँ पे आके अपने मनपसंद जो है, जो भी आपको चाहिए एक kg का या फिर बीस kg का, तो वो आप ले सकते हैं। मिनिमम आपको दस पैकेट लेने पड़ेंगे, एक पैकेट सेल नहीं करेंगे ये। आप दस पैकेट लें और आप एक साल के लिए स्टोर कर लें इसको फिर, और आप सर्दी गर्मी जो भी है अपने प्लांटों में देते रहें और अच्छी फसल आप ले सकते हैं। मैं भी अपने बागवानी के लिए ऐसी खादें यूज करता हूँ ज़्यादा, क्योंकि मैं भी अपने छत पे जो है कि फ्रूटिंग प्लांट और वेजिटेबल्स लगाना बहुत ही पसंद करता हूँ, तो उसमें मैं इसी तरह की खाद डालना पसंद करता हूँ। तो ये भूमि कवच के नाम से है। तो अब आपकी बारी है, आप हमारे वीडियो को लाइक करें, एक हज़ार का टारगेट पूरा करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करें। और उसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो जल्दी लेकर आएंगे। हर रविवार को बारह बजे हमारी वीडियो आती है। तो आप बस चैनल को सब्सक्राइब रखें और घंटी का आइकन ऑल पे सिलेक्ट रखें। जल्दी आपसे मुलाकात होती है।